Hey guys, this is Artok from ModexX, otherwise, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो बताँगो कि आप कैसे अपने CPU को stress test कर सकते हो, यानि अपने processor को आप कैसे 100% load की उपर चला के, उसके temperatures को जो है, आप check कर सकते हो कि आपको कितने temperatures देखने को मिलते हैं, या फिर अगर आप देखना चाते हैं, अपने system की stability कैसी है, अगर वो 100% load की उपर चलता है, तो आपको कैसी stability देखने को मिलती है अपने system से, ये सब चीज़े अगर आपको देखनी है, तो इस चीज़ के लिए आपको stress test करना पड़ता है अपने CPU का, या फिर हो सकता है कि आपने overclock करा अपने system को, फिर आपको उसकी stability को चेक करना हो, तब भी हम जो stress test करके देखते हैं, तो अगर आपको stress test सीखना है कि हम कैसे करते हैं, तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो यही चीज़ सिखाने वाला हूँ, तो इस वीडियो के अंदर हम इस चीज़ के बारे हम बात करेंगे, तो चलिए उस्तोफट आपट से इस वीडियो का हम शुरू करते हैं, तो अगर आप लोगो भी इंट्रस्ट ऐसे पीसी रिलेटेट के अंदर तो डेफिनेट के अंदर हमाँ चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही मैं तो बस बेल एक अंदर भी ताकि फूचर नो जो भी डालूँगा मिल जाएगा आप लोग उसकी इंसनल नोट्फिकेशन, तो वीडियो माँ के बाद इसे पहले बात कर लें तुमारे स्पॉंसर के बारे में जो किये यॉर्सेटीगी.com, यहां से आप विंडोस 10 प्रो की OEM की रिटेल की बाई कर सकते हो, और साथ ही जद आपको इसके उपर मिल जाएगा 20% के डिसकाउंट, कूपन कोड यूज करने, की बाई करने काद आपको जाने, विंडोस 10 प्रो की सेटिंग्स के अंदर, फिर जाने अपडेटेंट सेक्योरिटी के अंदर, देन अक्टिवेशन और यहां पर आपको अपनी की डाल देनी, कितने टेंप्रेचर्स देखनी को मिलने वाले हैं, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, कि मैंने अपना प्रोस्टर है, वो ओवर कलॉक कर रहा है, इससे में 3.8 GHz की उपर, और अभी हमको जो इसकी आइडल टेंप्रेचर जह है, 32.38 GHz देखनी को मिल रहे हैं, अब मेरे को अगर यह देखना है, कि यह 100% लोड की उपर, कितना टेंप्रेचर यह मैक्सिम हिट करता है, तो उसके लिए मेरे को इसको stress टेस्ट करना पड़ेगा, 100% लोड की उपर अपने प्रोस्टर को चलाना पड़ेगा, बाइदवे मैं आपको बतायता हूँ, मैं यूज कर रहा हूँ AMD का Ryzen 5 1400, जो कि एक Quad-Core प्रोस्टर यानि की 4-Core, 8-3D इसके अंदर में देखनी को मिल जाते हैं, तो अब मैं आपको बतायता हूँ, कि आप कैसे stress test कर सकते हो, तो बेसिकली इसके लिए आपको एक software डाउनलोड करना है, जिसका नाम है IDA64, अब यही software मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ, भाई देखो, बहुत सारे software वैसे आते हैं, आप किसी और के through भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट IDA64 मेरे को जादा simple लगता है, और काफी बड़ी आसा लगता है, तो मैं इसी का use इसके अंदर करने वाला, और widely use करे जाने वाला software है, बहुत लोग जो इस software का use करते हैं, तो इस software की जो link है, वो मैं आप लोगो दे दूँँगा description के अंदर, वहाँ पर आप जाके इसको download कर सकते हो, बहुत जादा simple सा software है, तो software मैंने पहली open कर रखा है, तो जैसी आप software open करोगे, तो आपके सामने कुछ इस तरीकी की screen आ जाएगी, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, वो मैं आप लोगो बता देता हूँ, यहाँ पर आपको दिखेगा सबसे उपर tools का option, tools के उपर आपको जाना है, अब यहाँ पर आपको दिखेगा फिर एक system stability test, आपको simply इसके उपर click कर देना है, जैसी आप इसके उपर आ जाओगे, तो आपके सामने कुछ इस तरीकी की screen खुल कर आ जाएगी, अब यहाँ पर आपको जो अपना temperature देखने को मिल रहा हुगा है, जो कि यह 33 degree Celsius, ठीक है, अब हमको क्या करना है, कि हमें अपने CPU करना है stress test, तो आपको basically क्या करना है, कि उपर की जो तीन boxes आपको इसको tick कर देना है, जो कि यह stress cache, stress FPU और stress CPU, इन तीनों चीज़ों को आपको select करना है यहां से, और फिर आपको basically कुछ नहीं करना, सीधा नीचे आपको start button दिखेगा, आपको start button के उपर क्लिक करना है, जैसे start button के उपर क्लिक करोगे, तो आप देख सकते हो कि CPU की usage एकदम उठके 100 से, जहां पर भी थी, उसकी 4-5% जो भी थी, वहां से यह 100 तक जा चुकी है, और अब धीरे-धीरे हमारे जो temperatures हैं, वो भी 33 से उठके उपर आ रहे हैं, 58 तक यह जा चुका है, 59 हो चुका है, ठीक है, और यहां पर नीचे जो हमारा time दिखता रहता है, कि भाई कितना time हमें हो चुका है, stress test करते हुए, तो basically अब हमारा stress test है, अब वो चलता ही रहेगा, ठीक है, अब आपको जितनी देर इसको test करना है, आप उतनी देर इसको test कर सकते हो, आपको 5 मिनिट चलाना है, 5 मिनिट चलाना है, 10 मिनिट चलाना है, मेरे को और जो हमारे temperature है वो इस समय 61 degrees तक हिट हो चुका है अब आपका मन है कि आपको कितनी देर तक चलाना है ठीक है आपको आपका ही वो choice है कि आपको कितनी देर तक अपने system को चेक करना है कि भाई कब तक stable रहता है मेरा system और temperatures जो है वो थोड़ी देर बाद जाके constant होई जाते हैं अब यह लगबग 61 ही रहने वाला है या फिर यह जाए जादा 62 या फिर 63 हो जाएगा इस स्यादा इसका temperature जो है वो नहीं बढ़ेगा और stress test करने के बाद जब आपको stress test बंद करना हो तो आपको simply कुछ नी करना है नीचे आपको stop बटन यहाँ पर दिख जाएगा अंदर बहाँ जाएगे आप इस website को definitely चेक आउट कर सकते हो तो मैं मिलूगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर तब तक के लिया थैंक्स वाचिंग